जै सिरी राम दोस्तों दोस्तों आज हम बात करेंगे समुदर मन्तन की एक बार की बात है शिवी जी के दर्शन के लिए दुर्वासा रिशी अपने सिशों के साथ कैलास जा रहे थे मार्ग में उन्हें देवराज इंदर मिले इंदर ने दुर्वासा रिशी और उनके सिशों को भगति पूर्वक प्रणाम किया तब दुर्वासा ने इंदर को आशिरवात देकर विश्नु भगवान का पारिजात पुस्प परदान किया इंदरासन के गर्व में चूर इंदर ने उस पुस्प को अपने एरावत हाती के मिस्तक पर रख दिया उस पुस्प का स्पर्स होते ही एरावत से हैसा विश्नु भगवान के समान तेजस्वी हो गया उसने इंदर का परित्याक कर दिया और उस दिव्य पुस्प को कुचलते हुए वन की ओर चला गया इंदर द्वार भगवान विश्नु के पुस्प का तिरसकार होते देखकर दुरवासा रिशी के क्रोध की सीमा ने रही उन्होंने देवराज इंदर को स्री लक्ष्मी से हीन हो जाने का साप दे दिया दुरवासम उन्ही के साप के पलसवरूप लक्ष्मी उसी संड स्वर्ग लोक को छोड़कर अधर्ष्य हो गई लक्षिमी के चले जाने से इंद्र आधी देवता निर्बल और श्रीहीन हो गए उनका वैबव लुप्त हो गया इंद्र को बलहीन जानकर देथ्यों ने स्वर्ग पर आक्रमन कर दिया और देवगन को पराजित करके स्वर्ग के राजय पर अपना पर्चम फैरा दिया तब इंद्र देवगुरू ब्रस्पती और अन्य देवताओं के साथ ब्रमाजी की सबा में उपस्तित हुए तब ब्रमाजी बोले देवेंद्र बगवान विष्णू के बोगरूपी पुष्प का अपमान करने के कारण रुष्ट होकर बगवती लक्षमी तुमारे पास से चली गई है उन्हें पुन्य प्रसंद करने के लिए तुम बगवान नारायन की करपद्रश्टी प्राप्त करो उनके आशिर्वात से तुमें खोया वैबव पुन्य मिल जाएगा इस प्रकर ब्रह्माजी ने इंद्र को आस्वस्त किया और उने लेकर बगवान विष्णू की सरण में पहुंचे वहाँ पर बगवान विष्णू भगवती लक्षमी के साथ विराजमान थे देवगन बगवान विष्णू की स्तूती करते हुए बोले भगवान आपके स्रीचरणों में हमारा बारंबार प्रणाम भगवान हम सब जिस उदेश्य से आपकी सरण में आये हैं करपा करके आप उसे पूरा कीजिए दुर्वासर इसी के साथ के कारण माता लक्षमी हम से रूट गई है और देत्यों ने हमें प्राजित करस्वर्ख पर अधिकार कर लिया है अब हम आपकी सरण में हैं हमारी रक्षा कीजिए भगवान विश्णू त्रेकाल दर्सी है वे पल भर में ही देवताओ के मन की बात जान गई तब वे देवगणों से बोले देवगण मेरी बात ध्यान पूर्वक सुने क्योंकि केवल यही तुमारे कल्यान का उपाय है देत्यों पर इस समयकाल की विशेश करपा है इसलिए जब तक तुमारे उतकर्ष और देत्यों के पतन का समय नहीं आता तब तक तुम उनसे संदी कर लो सीर्व सागर के गर्ब में अनेग दिव्यपदार्थों के साथ साथ अमरित भी छिपा है उसे पीने वाले के सामने मिर्तु बिपराजित हो जाती है इसलिए तुमें समुंदर मंथन करना होगा यह कार्य अत्यांत दुसकर है अते इस कार्या में देत्यों से सायता लो कूटनीती भी यही कहती है कि आवसकता पढ़ने पर सत्रूओं को भी मित्र बना लेना चाहिए तत पस्चात अमरित पीकर अमर हो जाओ तब दूस्ट देत्या भी तुमारा आईद नहीं कर सकेंगे देवगण वे जो सर्थ रखें उसे स्वीकार कर लें यह बात याद रखें कि सांती से सभी कार्या बन जाते हैं क्रोध करने से कुछ नहीं होता बगवान विश्नु के प्रामर्स के अनुसार इंदरादी देवगण देत्य राजबली के पास संदी का परस्ताव लेकर गए और उन्हें अमरित के बारे में बताकर समुंदर मंथन के लिए तैयार कर लिया समुंदर मंथन के लिए समुंदर में मंतरांचल को स्तापित कर वासू की नाग को रस्ची मनाया गया तत पस्चात दोनों पक्स अमरत प्राप्ती के लिए समुंदर मंथन करने लगे अमरत पाने की इच्छा से सभी बड़े जो सोरवेक से मंथन कर रहे थे सैसा तभी समुंदर में से कालकूट नामक भैंकर विष निकला उस विष की अगनी से दसो दिसाय जलने लगी समस्त प्राणियों में हाहाकार मच गया उस विष की जवाला से सभी देवता तथा देत्य जलने लगे और उनकी कांती फीकी पढ़ने लगी इस पर सभी ने मिलकर भगवान संकर की प्रार्थना की उनकी प्रार्थना पर मादेव जी उस विष को अतेली पर रख कर उसे पी गए किन्त्व उसे कंट से नीचे नहीं उतरने दिया उस कालकूट विष के प्रभाव से सिव जी का कंट निला पढ़ गया इसलिए मादेव जी को निलकंट कहते हैं उनकी अतेली से जो थोड़ा सा विश्पिर्थवी पर टपक गया था उसे साब बिच्छुआदी विशेले जन्तुओं ने ग्रैन कर लिया विश्प को संकर बगवान के द्वारा पी लेने के पस्चाद फिर से समुंदर मंतन प्रारंब हुआ दूसरा रतन काम देनु गाय निकली जिसे रीशियों ने रख लिया फिर उच्छे सर्वा गोडा निकला जिसे देत्यराज बली ने रख लिया उसके बाद एरावत आती निकला जिसे देवराज इंदर ने ग्रैन किया एरावत के पस्चाद कोस्तुंब मनी समुंदर से निकली उसे विश्प बगवान ने रख लिया फिर कल्पदुम निकला और रंभा नामक अफसरा निकली इन दोनों को देवलोक में रख लिया गया आगे फिर समुंदर कोमंतने से लक्ष्मी जी निकली लक्ष्मी जी ने स्वयम ही बगवान विश्णू को बर लिया उसके बाद करन्या के रूप में वारूनी परकट हुई जीसे दैत्तों ने ग्रहन किया फिर एक के पस्चात एक चंद्रमा पारिजात व्रक्ष तता संक निकले और अंत में धन्वंत रिने वेद अमरित का मट लेकर परकट हुए दोस्तों सनातन धर्म से जुड़ी ऐसी और भी रोचक जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को शेयर और लाइक करना ना भूलें जैस्री राम जैस्री राम